नमस्ते दोस्तो, विक्रांथ मैसी बन चुके हैं, विक्रांथ मैसी गंदे हो गया है, विक्रांथ ट्रोलिंग चल जल रही उनकी जबर जस्त असल में विक्रांथ मैसी का दो दिन पहले इंटर्व्यू आया था समध्धीश भाठिया के साथ ANI की स्मिता प्रकाश के साथ भी आ चुका है इन इंटर्व्यूज में उन्होंने अपनी इंस्पारिंग जर्णी बताई और धार्मिक एंगल पर अपने विजार विक्त किये जर्णी तो उनकी है ही प्रेरक 12 फेल्म में भी लोग उनसे कनेक्ट कर गए सब कुछ बहुत अच्छा जा रहा था लेकिन फिर उन्होंने लाजिक की और धार्मिक सर्भाव की बात कर दी विक्रांत ने बताया कि उनके पापा क्रिश्चियन है ममी सिख हैं एक भाई ने मुस्लिम धर्म अपना लिया है उनकी रिष्टेदारियों में भी रिलीजन का कुछ खास रोल नहीं रह गया है बस इसी बात पर प्रॉबलम हो गई सभी धर्म एक जैसे नहीं हो सकते मेरा वाला बेस्ट है ये कर्वर करने लायक है ये तो बोलना ही होता है ये क्या कि हमारे घर के पास मजजिद भी है मंदिर भी है चर्च भी है उसके बाद भी इरिटेट नहीं होते फिर विकरांथ मेसी का एक दोजार अठारा का ट्वीट वाइरल हो गया जो उन्होंने डिलीट कर दिया और उसके लिए सारी भी बोला पॉलिटिकल बातों पर विकरांथ मेसी काफी मुखर रहे है लेकिन अब वो जमाना गया जब वो बबलू भाइया बनकर किसी की भी रेल बना देते थे अब नया भारत है यहाँ पॉलिटिकल, सोशल और रिलीजियस ओपीनिन भीड से अलग रखने वालों के करियर के साथ वही होता है जो बबलू भाइया के साथ मिर्जापुर के क्लाइमेक्स में हुआ था क्योंकि आज कल मुन्ना भाइया घर-घर बैटे हैं हाथ में मोबाइल लेकर ट्रोल करने बे एक सेकंड नहीं लगाते अब अगर किसी ने मुझे कमेंट्स में कहा कि विक्रान मेंसी जैसे दिखते हो तो खीच के पपी ले लूँगा मैं उसकी अरे भाइ वो इनसान अच्छा है बस बदनाम बहुत है एक्चुली बदनाम भी नहीं है एक्सोचालिस करोड की अबादी वाले देश में दसवीज हजार चंगु मंगु किसी काईदे की इनसान को रेक्टर को जिसने अपने मेहनत से अपना नाम बनाया है उसको बदनाम करते हैं तो बदनाम ही नहीं होती डोन्ट डू ज़स चिल मीम्स देखके भी मजा रहा है कितने सारे फिल्मों के सीन याद आ गए कान्तिवीर का ये हिंदू का खून ये मुसलमान का खून ये वाला जब बनाने वाले ने भेदभाव नहीं किया तो तुम कौन होते हो बे पीके का ये वाला सीन और हंगामा पिक्चर का ये राजपाल यादो उर्फ जावेट चौरसिया वाला सीन कितना कांटेंट है यार इसलिए तो साला मुझ से कोई काम ढंका हो नहीं रहा एक बार कांटेंट देखना शुरू करो तो खतम ही नहीं होता लेकिन विक्रांत मेसी को आगे से ध्यान रखना चाहिए और अपने काम से काम रखना चाहिए जब लोगों को मूर्ख बनाकर ज्यादा कामाई की जा सकती है तो उन्हें ग्यान देकर अपने पेट पर लात मानने की क्या जरूरत है ये बुद्धिमानी के बात नहीं है और इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि इंसान को काम्याब होने के बाद अपने ट्वीट डिलीट कर देने चाहिए मैं जिस दिन अपने पुराने वीडियो और पोस्ट डिलीट करने लग जाऊं उस दिन समझ जाना कि मैं अब काम्याब इंसान बन चुका हूं और मुझे शिव खेड़ा की किताब जीत आपकी पढ़ने की जरूरत नहीं है और ना विवेक बिंद्रा का बिजनेस चॉइन करने की मेरे डिप्लिकेट विकरांद मेसी ने स्ट्रगल करके अच्छा काम और अच्छा नाम बनाया है ये देखकर बहुत प्रसंद्नता होती है उन्हें ट्रूल करने वालों को मेरा वीडियो जरूर दिखाना और मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लेना बिल आइकन नहीं यार ये तो बड़ा अजीव सब्सक्राइब कर लेना यार बस मुझे फालो कर लेना हर जगा इंस्टाग्राम फेस्बुक और टेक्स पर अभी चलते हैं लाट के मिलते हैं नमस्ते